तो आपका ये जो cell phone है ये radio waves के आधार पर चलता है आपको लगता होगा आपका cell phone जब ऐसे ही पड़ा है जब आप phone नहीं कर रहे हैं तो ये काम नहीं कर रहा है नहीं ये हर 30-40 second में एक बार एक radio wave भेजता है हवा में antenna की तरफ So constantly your phone is working, it is beaming radio waves इधर आपके cell phone से या आपके cell phone antenna के पास या करीब रहने से over long term आपकी health पर बुरा असर पढ़ सकता है So just a few do's and don'ts, simple lifestyle changes, आप इस exposure को आप reduce कर सकते हैं So please adopt these, तो क्या आपको आदत है अपना cell phone on रखकर अपने सिरहाने पे रखकर सो जाने की? ये बिल्कुल ही गलत आदत है, इसी वक तोड़ दीजे से जब आप सोते हैं, आप अपना phone दूर रखिए, चार्जिंग पे दूर रखिए और अगर आपको alarm लगाना है phone पर, तो phone को airplane mode पे रखिए और फिर it's okay to have it by your side क्या आपको आदत है अपना phone यहाँ पर, अपने दिल के करीब या अपने pocket में यहाँ पर रख कर पूरे दिन घूमने की? ये बहुत गलत आदत है, इसे प्लीज अपने शरीर पर लगा कर मत खूमिये, you can put it in a bag या जब आप काम कर रहे हैं तो आप अपने पास एक थोड़ी सी दूरी पर, टेबल पर रख लीजे, but do not move around the whole day with your phone in your pocket Blackberry manual, iPhone manual में भी लिखा है, अपने शरीर और phone के बीच में अंतर 5-8 of an inch ज़रूर रखिए इसका ये भी मतलब है, कि हम जो ये phone चिप का कर अपने कान पर लंबी-लंबी बाते करते हैं, ये भी गलत है दो cell phone companies खुद आपको बता रही हैं, कि keep a distance of 5-8 of an inch या 15 mm की distance पर अपना phone रखिएगा अकसर हम phone calls अपनी गाड़ी से करते हैं, कि चलो हम बैठे हैं, तो ये वक्त हम अपना इस्तिमाल कर लें और cell phone पर phone करते रहते हैं ये भी गलत बात है जब आप गाड़ी में होते हैं जब आप ट्रेन में होते हैं जब आप एलेवेटर में होते हैं तो ये जो एलेवेटर है या ट्रेन है ये जो मेटल की शीट है जो आपके इर्थ गिर्थ है इट आट्स लाइक लाइक्रोवेव अवन तो यह जो radio waves है यह वहाँ पर टकरा कर वापस आती है and that intensifies radiation inside the elevator, inside the car, inside a train क्या आपको महसूस होता है कि जब आप लंबी बात करते हैं cell phone पर तो आपके कान गरम हो जाते हैं इसका यह मतलब है कि यह जो radio waves आपके phone से जा रही है यह आपके कान के जो area है, यह पुरा skin, यह soft tissues, यह उनको heat कर रही है it's like a microwave effect तो please keep your calls short अगर आपको लंबी बात करनी है, तो best is get a wired headset, like that ठीक है, ताकि आपका phone आपसे थोड़ा दूर रहे और आप अपनी बात कर सके wired headset, bluetooth नहीं अगर आपके पास choice है, landline है, तो सबसे best, आप अपना cell phone हठा दीजिए और landline से phone करिए अगर आप phone ना करें और text करें, तो that'll be even better एक बहुत important बात, अपना phone बच्चों को मत दीजिए, खेलने के लिए भी नहीं बच्चे जो हैं, उनकी ये जो हड़ी होती है, ये बहुत ही पतली और नाजुक होती है तो ये जो radio waves हैं, जो cell phone के लिए इस्तिमाल होते हैं, they travel through your child's brain So, since we are not sure of the long-term effects of EMF radiation, it is better to be safe than be sorry So, please, अपने बच्चों को phone मत दीजिए जब आपके phone पर signal weak हो, तो तब phone का इस्तिमाल मत कीजिए क्योंकि उस वक्त आपका phone बहुत radiate कर रहा है उस वक्त वो radio waves जोरों से antenna को ढूण रही है So that you get connectivity ऐसे वक्त पर जबके आपका signal low है, आप अपने phone को preferably इस्तिमाल मत कीजिए So, ये थे कुछ do's and don'ts अपना लीजिए and reduce your exposure to radio wave activity from your cell phones